हेलो दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको टेस्टी टेस्टी घिया की बर्फी बनाना बताएंगे। दोस्तों, घिया की बर्फी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और दोस्तों सभी लोग इसको पसंद करते हैं। ये देखिए दोस्तों, कितनी अच्छी है घिया की बर्फी। आइए इसको बनाना सीखते हैं, कैसे आपने इसको बनाना है। दोस्तों, घिया की बर्फी बनाने के लिए आपको चाहिए ताजी घिया। इस तरीके से आप ताजी घिया ले लीजिए। आप दो किलो घिया लीजिए। इस तरीके से हरी हरी जो ताजी ताजी होती है, इसकी बहुत ही अच्छी बर्फी बनती है। इस तरीके से दोस्तों आपने इन सारी घिया को छील लेना है चाकू की सहायता से, या कोई भी पिलर आपके पास हो उसकी सहायता से इसको छील लें। और दोस्तों आपने इसको कद्दूकस करना है। कद्दूकस में बड़े होल होते हैं, उस साइड से आपने नहीं घिसना इसको। ये मीडियम वाले जो होते हैं होल, इसमें से आपने इसको घिसना है। इस तरीके से दोस्तों आपने ये सारी घिया घिस लेनी है। दोस्तों घिसते हुए आपने इस बात का ध्यान रखना है कि जो ये इसमें बीज होते हैं अंदर से, ये वाले आपने ये निकाल देने हैं। आप इसको ऐसे भी निकाल सकते हैं पहले ही, घिसने से पहले, या फिर आप इसको ऐसे ही घिस के बीच वाला हिस्सा छोड़ सकते हैं। आपको जिस हिसाब से सहूलियत लगे आप उस हिसाब से कर सकते हैं। इस तरीके से सारे आपने ये निकाल देने हैं बीज और इसको घिस लेना है। दोस्तों सारी घिया घिसने के बाद आपने क्या करना है, इसको निचोड़ना है। एक छलनी की सहायता से आपने सारा पानी इस तरीके से हाथों से निचोड़कर निकाल लेना है। छलनी से क्या होगा कि ये सारा छन जाएगा, जो बीज वगैरह निकले थे वो ऊपर ही रह जाएंगे। और दोस्तों इस जूस का, ये घिया का जूस निकला है, इसे आप पी भी सकते हैं। ये हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है जूस। इसमें आप करेले का जूस भी मिलाकर ले सकते हैं, या फिर ऐसे ही इसका सेवन कर सकते हैं, या नमक डालकर इसका सेवन कर सकते हैं। जिस तरह से आपकी इच्छा हो उस तरीके से आप इसका सेवन कर लें, इसको वेस्ट ना जाने दें। अब दोस्तों बर्फी बनाने के लिए आपने एक कढ़ाई को गैस पर रख देना है, गैस चला देनी है और इसमें दो से तीन बड़े चम्मच घी के डाल लेने हैं। देसी घी आपने डालना है और देसी घी डालने के बाद जैसे ही गर्म हो घी, आपने इसमें जो निचोड़ी हुई घिया थी वो डाल लेनी है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसको चलाते रहें।
ताकि जो सारा घी है इसमें मिक्स हो जाए अच्छे से। दोस्तों, जो ये बीज हैं इसमें रह गए हैं वो भी आप निकाल दें। आपने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स होने के बाद दोस्तों आपने इसको ढककर पकाना है। दो से चार मिनट के लिए इसको ढककर पकाएं। उसके बाद देखिए दोस्तों, इसका कलर चेंज हो जाएगा, ये थोड़ी सी गलने लगेगी। इस तरीके से आप दबा कर देख सकते हैं, क्योंकि घिया जल्दी ही पक जाती है। इस तरीके से जो ताज़ी घिया होती है वो जल्दी पक जाती है। अब आपने दोस्तों क्या करना है, इसमें एक गिलास दूध डालना है। दूध के साथ मैंने मलाई भी ले ली है थोड़ी सी। आप एक से दो चम्मच ताज़ी मलाई ले सकते हैं इसमें। अगर आपके पास मलाई ना हो तो आप रहने दें। आप इसमें एक गिलास दूध डालें और इसको अच्छे से मिक्स कर लें। अब दोस्तों मिक्स करने के बाद दूध जब इसमें मिक्स हो जाएगा, आपने इसमें एक कटोरी चीनी डालनी है। एक कटोरी ले सकते हैं आप या डेढ़ कटोरी भी ले सकते हैं, वो अपने टेस्ट के अनुसार ले लें जितना आप पसंद करते हैं। और इसको मिक्स करना है अच्छे से। जब तक चीनी घुले तब तक आपने इसको मिक्स करना है। इस तरीके से दोस्तों चीनी सारी घुल गई है। अब आपने इसको ढककर पकाना है थोड़ी देर के लिए। पाँच मिनट के लिए इसे पकाएं। दोस्तों ये बड़ी जल्दी बन जाती है बर्फ़ी। पंद्रह मिनट आपके लगेंगे इसको। पंद्रह से बीस मिनट में आपकी बर्फ़ी बन जाएगी। ये देखिए दोस्तों, बीच बीच में इसे खोलकर चलाते रहें और इसको दोस्तों लो से मीडियम फ्लेम पर पकाना है। इस तरीके से अब ये पक चुकी है। इसमें आपने डालना है नारियल का बुरादा, एक कटोरी डालना है। नारियल का बुरादा आपको किसी भी ग्रोसरी स्टोर से मिल जाता है और मैं आपको लिंक भी दे दूंगी इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से भी इसको बाय कर सकते हैं। इसको मिक्स कर लें अच्छे से। ये मिक्स हो गया है। अब दोस्तों आपने लेना है एक कटोरी सूखा दूध, ड्राई मिल्क पाउडर आपने लेना है जो हम घर में यूज़ करते हैं। आपने मिल्क पाउडर यूज़ करना है एक कटोरी, इसमें डाल लें और इसको अच्छे से मिक्स करते रहें। इसको तब तक मिक्स करना है जब तक कि इसकी जो डलिया वगैरह है वो अच्छे से मैश ना हो जाए। इसको चलाते रहें ताकि ये हमारा नीचे ना चिपके।
अब दोस्तों आप इसमें टेस्ट के लिए इलायची पाउडर डाल सकते हैं। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल लें, नहीं तो रहने दें। आप इसमें एक बड़ा चम्मच इलायची का डाल लें, इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। इसको भी हम मिक्स कर लेते हैं इस तरीके से। लगभग अब दोस्तों हमारी बर्फ़ी रेडी हो ही चुकी है जमाने के लिए। अब इसको तब तक हिलाते रहे जब तक ये टाइट सा पेस्ट ना बन जाए। दोस्तों घिया पकने के बाद इसका कलर थोड़ा फेड सा हो जाता है इस तरीके से। इसमें हम क्या करेंगे, थोड़ा सा ग्रीन कलर डाल देते हैं, जो फूड कलर होता है ग्रीन कलर का, वो इसमें चुटकी भर डाल लें ताकि इसका कलर हमारा अच्छा बन जाए, अच्छा कलर आ जाए और ये देखने में भी टेस्टी लगती है और खाने में भी टेस्टी लगती है। अगर आपके पास फूड कलर ना हो तो रहने दें, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आपको चाहिए तो हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका भी लिंक दे देंगे, आप वहाँ से इसे बाय कर सकते हैं। इस तरीके से दोस्तों आपने इसको मिक्स कर लेना है ताकि हमारा जो कलर है अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। इसको चलाते रहे, इसको तब तक चलाना है दोस्तों जब तक कि ये हमारा अच्छे से कढ़ाई छोड़ने ना लग जाए। फ्लेम अपनी मीडियम ही रखें, क्योंकि अगर आप ज़्यादा फ्लेम रखेंगे तो ये घिया नीचे चिपकने का डर रहेगा, तो वो जली जली सी बर्फ़ी हो जाएगी। दोस्तों अब इसमें आप ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। ड्राई फ्रूट को कूट लें या काट कर, जैसा भी आपको पसंद हो वैसे आप डाल सकते हैं। अगर नहीं डालना तो इग्नोर करें, क्योंकि कई बच्चों को ड्राई फ्रूट पसंद नहीं होते तो वो नहीं खाते ड्राई फ्रूट्स की वजह से, इसलिए ये बिल्कुल ऑप्शनल है। इसको भी अच्छे से मिक्स कर देते हैं दोस्तों। अब दोस्तों हमारी बर्फ़ी बन गई है। आपने क्या करना है, एक ट्रे ले लें या फिर थाली वगैरह ले लें, उसमें आपने घी को लगाना है। इस तरीके से आपने ग्रीस कर लेना है ताकि जो बर्फ़ी हम जमाने वाले हैं वो इसमें ना चिपके। और दोस्तों आपने ये सारी जो बर्फ़ी हमने बनाई है इसमें डाल लें। इसकी पहचान यही है कि जब ये कढ़ाई छोड़ने लग जाए, गाढ़ा पेस्ट सा बन जाए हमारा बर्फ़ी का, तो ये जमने के लिए रेडी हो जाती है। इस तरीके से दोस्तों आपने सारी बर्फ़ी इसमें सेट कर लेनी है। फैला लें इसको चम्मच की सहायता से या किसी कटोरी की सहायता से। जितनी मोटी परत आप बनाना चाहते हैं अपनी मिठाई की, उस हिसाब से इसको सेट कर लें। बारीक पीस निकालना चाहते हैं तो इसको और ज़्यादा फैला लें। अगर मोटे पीस रखना चाहते हैं तो इसकी परत मोटी ही रखें। आपको जैसा ठीक लगे आप उस हिसाब से कर सकते हैं। इस तरीके से दोस्तों आपने ये फैला लेना है। और दोस्तों इसको और फिनिशिंग देने के लिए आपने क्या करना है, एक कटोरी ले, उस पर थोड़ा सा देसी घी लगा ले इस तरीके से, और इसकी सहायता से दोस्तों आपने इसको फैला लेना है। पूरी थाली में, जिस भी बॉक्स में आप बर्फ़ी बना रहे हैं उसमें इसको फैला लें। घी लगा लें कटोरी पर और इसको इस तरीके से फैला लें। फैलाने के बाद दोस्तों आपने क्या करना है, इसको ऐसे ही रखा रहने दें, एक डेढ़ घंटे के लिए इसको रख दें ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए, जम जाए। या फिर अगर आपको जल्दी हो तो आप इसको फ्रिज में भी रख सकते हैं। अब दोस्तों आपने इसमें ऊपर से इसको और टेस्टी बनाने के लिए, ताकि इसकी लुक अच्छी आए, तो आप ड्राई फ्रूट को कूट कर इसके ऊपर डाल सकते हैं। या दोस्तों आपके पास अगर सिल्वर वर्क पेपर हो तो वो भी इस पर लगा सकते हैं, वो बिल्कुल ऑप्शनल है। उसकी जगह आप इस तरीके से ड्राई फ्रूट लगा सकते हैं, इससे भी आपकी बर्फ़ी है जो टेस्टी लगेगी। अब दोस्तों इसको फ्रिज में रख देते हैं सेट होने के लिए, ताकि ये हमारी अच्छी से जम जाए। ये दोस्तों मैंने दो घंटे के लिए फ्रिज में रख दी थी। ये देखिए दोस्तों कितना सुंदर कलर आया है, कितनी सेट हो गई है हमारी घिया की बर्फी। अब इसके पीस कर लेते हैं। चाकू की मदद से आप इसके पीस कर लें इस तरीके से, और ये हमारी बर्फी तैयार है खाने के लिए। दोस्तों ये बहुत ही टेस्टी लगती है बर्फी, आप इसको एक बार अपने घर में जरूर ट्राई करें। अब रक्षाबंधन भी आने वाला है और भी बहुत से त्योहार आने वाले हैं, तो बाजार की खरीदने के बजाय आप इनको घर में भी बना सकते हैं। ये देखिए दोस्तों कितनी सुंदर बर्फी बनी है, आप इसको बनाएं और इसका एंजॉय करें। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल पर हम आपको कुकिंग के टिप्स देते हैं, अलग-अलग डिशेज बनाकर दिखाते हैं, और साथ में दोस्तों हम इस चैनल पर हेल्थ के बारे में भी काफ़ी कुछ बताते हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इस घिया की बर्फी को घर में बनाकर इसका एंजॉय करें, अपने बच्चों को दे, बड़ों को दे। तो दोस्तों हमारी वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर करना। आगे भी मिलते रहेंगे अपनी अलग-अलग रेसिपी के साथ। Thank you.